अवैध खनन मामले में झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री babulal marandi राज्य सरकार पर लगातार हमले कर रहे हैं। उन्होंने एक बार फिर राज्य सरकार पर फिर हमला बोला है। इस बार ईडी की जद में आए दाहू यादव के सहारे प्रशासन पर सीधा हमला बोला है। babulal marandi ने अपने ताजा ट्वीट में लिखा है कि सब बताते हैं कि गैंग्स ऑफ साहिबगंज गिरोह का मेंबर अपराधी दाहू यादव को पुलिस इसलिए नहीं पकड़ रही है कि उसने पकड़े जाने पर मुंह खोलकर ईडी को वहां के सरगना पंकज मिश्रा समेत लूट के सारे सरकारी गैर सरकारी हिस्सेदारों के बारे में सब कुछ बता देने की चेतावनी दे रखी है। दाहू की चेतावनी से पुलिस और प्रशासन के उन अफसरों की सांस फूल रही है जो दाहू के अपराध और काली कमाई के हिस्सेदार रहे हैं। यही वजह है कि पुलिस ने दाहू के कुर्की जब्ती की सिर्फ खाना पूर्ति की, उसके व्हाइट हाउस, होटल और उसके कब्जे वाले विवादित मकानों समेत उसके दूसरे संपत्तियों को हाथ तक नहीं लगाया है। दूसरी तरफ पुलिस की मदद से दाहू उन लोगों को परेशान कर रहा है जो उसके खिलाफ ईडी के गवाह हैं या गवाहों को मदद कर रहे हैं। हमें बताया गया है कि स्वीटी पैलेस के मामले में दाहू के खिलाफ ईडी में शिकायत करने वाली महिला के एक सहयोगी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और महिला पर ईडी में दी गई गवाही से मुकरने वरना जान से मार देने की धमकी दी जा रही है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।